प्रिधार मंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्र सरकार को और सीम नितीश कुमार को हम धन्यवाद करना चाहते हैं इस वार जिस तरीके से बजट को पेश किया गया है और उस बजट में बिहार को जितना तवज़ो दिया गया है आज से पहले किसी भी बज़ट में इतना बिहार को तवज़ो नहीं दिया गया था नवश्कार मैं श्वेता और आप देख रहे हैं न्यूस फॉनेश्ट ये बाते कहनी है विजय कुमार चौधरी के दरसल आपको बता दें कि बिहार विधान मंडल का मौनसुन सत्र चल रहा है और मौनसुन सत्र के दौरान विजय चौधरी ने केंसरकार के तरफ से जो बजट पेश किया गया है और उस बजट में जो तरीके से बिहार के लिए केंसरकार ने अपने खजाने को खोला है उस पर प्रिधान मंती नरेंदर मोदी और नितीश कुमार को धन्यवात कहते हैं वे कुछ बोल रहे है सनसंद में चली हम आपको सुनवाते हैं विजय चौधरी की पूरी बातों को जो आप बोल रहे हैं जो मानिय सदत्सिगन प्रतिफक्ष के जिन बातों की चर्चा कर रहे हैं सरकार उस पर अपना पक्ष रखना चाहती है और हम यहीं सदन की तरफ से सरकार की तरब से सदन को बताना चाह रहे थे कि आज केंदर सरकार का बजट आने वाला है कम से कम तब तक प्रतिक्षा कर ले जहां तक मुख्य मंत्री के नित्रित तुमें बिहार सरकार की मांग है और बिहार की जनता की अपेक्षा है हम ये जरूर अपेक्षा करते थे कि या तो हम में विशेष राज्जी का दर्जा मिले या विशेष पैकेज मिले या विशेष मदद मिले क्योंकि महोदे देखिएगा तो तीनों का अंत में अर्थ एक ही होता है कि बिहार के विकास के लिए अलग से करनांकित राश बिहार सरकार को दी जाए और महोदे हमने कहा था लकिन इन्होंने तो कुछ सुना नहीं चले गए और हमने कहा कि आज एक सदस जो आपने आपती भी की थी पॉकेट में संसदिये परंपराओं को तार तार करते हुए वो बच्चों वाला जुनजुना लेके आये थे जुनजुना दिखा रहे थे बिहार सरकार को और आज महोदै संसद में बिहार के विकास के लिए जब वित मंत्री जी प्रधान मंत्री की अनुमती से एक से एक योजनाओं के लिए बरी रास की सुकृती की घोशना कर रहे थे बहोदै ये जुन जुना इधर दिखा रहे थे अउधर बिहार के विकास के लिए रास के आवंटन का डंका बज़ना था देली के संसद में गोदे और आज हमने अभी कहा था कि अगर सही माने में आपके को बिहार के विकास से रुची है या संवेदन शीलता है बिहार का विकास चाहते हैं और मुख्य मंत्री जी के नित्रित में बिहार ने जो अपने सिमित संसाधनों में अदुईति की और विकास की रफ्तार काइम करके केंद्र सरकार को अपनी विश्वसनियता और दक्षता से अवगत कराया है उस सिलसिले में मुख्य मंत्री जी ने भी कल कहा था आज मी सुवव इन्हों ने कहा है कि इंतजार करिए हम लोग सुरू से कहते थे हम लोग असानित हैं और आ भरोसा करते हुए ये समझिये की अभूत पुर्व किसी वर्स बिहार केंद्रित मतलब बिहार के लिए एतनी करनांकित राशी की घोतना बजट में नहीं हुई थी और इसलिए मोधे हमने कहा कि अगर आप बिहार के विकास के प्रति इमानदार हैं तो आज इस सदन को केंद्र सरकार के लिए धन्यवाद और आभार प्रगट करना चाहिए और बहुत है हम लोग ने ते कहा है कि आज ये भले देखिए बिहार के विकास से इनको क्या मतलब है कि जब हमने बिहार के विकास के लिए जो योजनाएं आई हैं जिसकी सुकृति या जिसको क्रियानन के लिए केंदर सरकार ने गोशना की है उसके बारे में कहिए इनको पचा नहीं बिलकुल नहीं पचा और साफ है कि इनको विकास की बात भी सिर्फ राजनीति के लिए ही करनी है बिहार के जनता के हित से इनको कोई मतलब नहीं है और आज बिहार की जनता इस बात को देख रही होगी बिहार की एक एक लोग आज के बजट से कितना प्रसनित प्रफुलित होंगे महोजय ये समके समझने की बात है लेकिन इनकी स्थिती देखिए कि समकुछ छोड़के फिर राजी आज समझे कितने महत्वपुर्ण विद्धेकों का अधिनियमी करन है और वो सुबह में महोजय हमने कहा था आपके माधियम तो हमने कहा था कि आज ये लोग बिहार के विकास और विसेश दर्जे का घड़्याली आशू जो बाहर है है कि सब से पहले सब से दुखद बाती आई है कि सब से पहले बुख्य मंतरी जी के नित्रित में विखार को जब विसेश दर्जे की राज्य की स्रेणी में लाने की मान उठी थी तो सब से पहले उसको उसी यूपिय सरकार ने खारीज किया था जिसमें ये सभी सदस्य से और आज उसी का रोना रो रहे हैं घरियाली आसू बाहर रहे हैं बिहार की जनता महोदै सब कुछ समझती है पूरी तरह से बेदार है जागरूक है और इनके इस जो समझिये राजनीतिक हद कंडे में आने वाले नहीं हैं और आज जो केंदर सरकार में किया है और जो बिहार सरकार पर भरोसा किया है महोदै आज ही दो हजार पचीस के एजेंडा स्ट हो गया और साफ दिख रहा है कि ये एंड ये सरकार के नितिश कुमार के नित्रित में भविस सुनरे होने वाले हैं, अच्छे होने वाले हैं, यही मैं आपसे निविदन करना चाह रहा हूँ